आज का फ़र्स्ट सेंटेंस है, उसकी तलाशी लो। इसे हम इंग्लिश में बोलेंगे search him search him next राख को नहर में बहा दो। इसे हम इंग्लिश में बोलेंगे lose the ashes in canal lose the ashes in canal next sentence है, तुम बुखार में तप रहे हो। इसे हम इंग्लिश में बोलेंगे you are burning up in fever you are burning up in fever next इंतज़ार करवाने के लिए माफ़ी चाहता हूँ। इसे हम इंग्लिश में बोलेंगे sorry to keep you awaiting sorry to keep you awaiting next है, मुझे डराओ मत। इसे हम इंग्लिश में बोलेंगे don't scare me don't scare me next है, मुझसे पंगा मत लो। इसे हम इंग्लिश में बोलेंगे don't mess with me don't mess with me next है, मेरे हाथ धुलवा दो। इसे हम इंग्लिश में बोलेंगे help me wash my hands help me wash my hands यानी कि मेरे हाथ धुलवा दो। ऐसे ही काम के सेंटेंसेस सीखने के लिए नीचे दिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और स्पोकन सीखिए।